सो हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूँ मैं आपका टारगेट फॉर IQ में। एंड आज हम बात करेंगे यूपी पॉपुलेशन कंट्रोल बिल के बारे में, जिसको जो कि उत्तर प्रदेश में एक नया लेजिस्लेशन लाया गया है पॉपुलेशन कंट्रोल के, जिसको हम Uttar Pradesh population control stabilisation welfare bill 2021 के नाम से भी जानते हैं। तो अभी ये बिल जो है सिर्फ पेश किया गया है लेजिस्लेटिव असेंबली में यूपी के, एंड इस पर सजेशंस मांगा गया है तो कि क्या क्या पॉसिबल इसमें चेंजेस किए जा सकते हैं जिससे एक बेटर लेजिस्लेशन हम एक प्रेजेंट कर पाएँ। तो सबसे पहले हम ये बात करेंगे कि इस बिल की ऑब्जेक्टिव क्या है, इस बिल की ज़रूरत क्या है। ओके, तो जैसा कि साइट किया गया है जो पॉलिटिशियंस हमारे जिन्होंने ये बिल तैयार किया है, तो उनके अकॉर्डिंग ये ड्राफ्ट प्रपोजल जो है वो एक बेसिक स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को मेंटेन करने के लिए किया गया है। मीनिंग देयर बाय कि जिस तरह से पॉपुलेशन जिस स्पीड से बढ़ रही है, हमारे रिसोर्सेज का अवेलेबल होना उतना ही ज़रूरी है, जिस सो that कि हर एक पर्सन को इन्वायरमेंट का, इकोलॉजी का बेनिफिट मिल सके। लेकिन अगर पॉपुलेशन बहुत तेज़ी से बढ़ रहेगी और रिसोर्सेज जो है बहुत धीरे स्पीड से बढ़ेंगे, तो ये एक आगे जाके एक इम्बैलेंस क्रिएट कर सकता है सोसाइटी में, क्योंकि हर कोई क्लेम करेगा कि मुझे भी इन्वायरमेंट का बेनिफिट चाहिए, मुझे भी इकोलॉजी का बेनिफिट चाहिए, मुझे भी इकोनॉमी में जगह चाहिए, मुझे भी लिवलीहुड चाहिए। तो अगर रिसोर्सेज ही नहीं रहेंगे तो हम हर एक पर्सन को एक बेसिक लिवलीहुड कैसे दे पाएंगे? तो ये खैर ऑब्जेक्टिव था इस बिल के भी, तो जो कि बाद में हम प्रोविजंस पहले देखेंगे कि इसमें क्या-क्या बात की गई है। तो सबसे पहले हम ये बात करते हैं कि इस बिल में है क्या। तो इस बिल में सबसे पहले कुछ तरह के इंसेंटिव हैं जो कि बिल में बात की गई है। तो अब इनके मैं डिटेल्स बताता हूँ। तो इसमें बिल में दो तरह की बातें की गई हैं। एक है ऐसे पेरेंट्स जिनके दो बच्चे हैं या दो बच्चों की पॉलिसी वो फॉलो करेंगे और तीसरा बच्चा नहीं करेंगे by with mutual consent. And दूसरा कैटेगरी है ऐसे पेरेंट्स जो वन चाइल्ड पॉलिसी को फॉलो करेंगे। तो अब हर किसी के लिए अलग-अलग बेनिफिट है। तो वन चाइल्ड पॉलिसी के अंडर हमारे सेक्शन 4 के अंडर कुछ बेनिफिट्स की बात की गई है। अब उन बेनिफिट्स की बात क्या है, तो सबसे पहले सेक्शन 4 के अंडर ये कहा गया है कि यदि कोई पेरेंट अगर टू चाइल्ड पॉलिसी को फॉलो करते हैं तो उनके लिए क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि, अ, उनको दो एडिशनल इंक्रीमेंट मिलेगा तो सैलरी में उनके इंटायर सर्विस के अकॉर्डिंग। एंड दूसरी चीज़ है कि उनको यदि वो कोई प्लॉट खरीदना चाहते हैं, यदि कोई घर खरीदना चाहते हैं या कोई भी जगह, अ, कोई भी चीज़ खरीदना चाहते हैं, तो उनको सब्सिडी इसमें छूट दी जाएगी, सब्सिडी प्रोवाइड की जाएगी।
देन तीसरी बात है कि अगर वो कोई लोन लेना चाहते हैं जो अपना किसी प्रॉपर्टी को ख़रीदने के लिए, घर बनवाने के लिए, घर खरीदने के लिए, तो उनको नॉमिनल रेट ऑफ इंटरेस्ट पे, मतलब कि थोड़ा डिस्काउंट दिया जाएगा इंटरेस्ट पे और उनको लोन प्रोवाइड किया जाएगा बैंक से, ठीक है। देन उनको जो वाटर टैक्स है, इलेक्ट्रिसिटी टैक्स है, वाटर टैक्स है, हाउस टैक्स है, इन पे डिस्काउंट दिया जाएगा, रिबेट की बात की गई है इसमें। देन उसके बाद जो मदर है और फादर है उनको मैटरनिटी या पैटर्निटी लीव दी जाएगी बारह मंथ की। तो अभी क्या होता है कि जैसे आप मैटरनिटी पैटर्निटी लीव लेते हैं तो आपकी जो सैलरी होती है उसमें कुछ कभी कभी कुछ टाइम के बाद थोड़ा कटी कटौती होती है, लेकिन इसमें ये प्रोवाइड किया है कि मैटरनिटी और पैटर्निटी पैटर्निटी लीव दी जाएगी बारह महीनों के लिए और फुल सैलरी भी दी जाएगी। जो भी अलाउंसेस है उसके लिए भी आप पात्र होंगे, एलिजिबल होंगे और वो आपका कट नहीं किया जाएगा आप पैटर्निटी लीव में जब है, और आपको फुल सैलरी दी जाएगी। देन उसके बाद बात की गई कि तीन परसेंट इंक्रीज़ किया जाएगा जो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन फंड होता है, जो पेंशन के अंडर जो स्कीम होती है कि आपको एक रिटायरमेंट के बाद क्या अमाउंट मिलेगी, तो उसमें थ्री परसेंट का इंक्रीज़ किया जाएगा इंटरेस्ट में। Then free health care facilities और दी जाएगी आपके जो लेडी हैं, वुमेन हैं, उनको फ्री हेल्थ केयर फैसिलिटी दी जाएगी और इंश्योरेंस कवरेज दिया जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ फैसिलिटीज़ हैं जो कि ऐसे पेरेंट्स के लिए हैं जो वन चाइल्ड पॉलिसी को फॉलो करेंगे या टू चाइल्ड पॉलिसी को फॉलो करने वाले हैं, तो ये पर्टिकुलरली उन उन लोग के लिए जो पब्लिक सर्वेंट है, ओके। अब ऐसे पेरेंट्स जो कि स्ट्रिक्टली टू चाइल्ड पॉलिसी को फॉलो करेंगे, देन उनके लिए क्या प्रोविजंस हैं, तो उनको एडिशनल इंक्रीमेंट दिया जाएगा उन इंटायर सर्विस के लिए और फ्री हेल्थ केयर फैसिलिटी दी जाएगी उनको और इंश्योरेंस कवर दिया जाएगा उनके बच्चों को जब तक कि वो बीस साल के एज के नहीं हो जाते हैं। देन तीसरी बात है कि उनको जैसे यदि जो बच्चा है, जो वन चाइल्ड पॉलिसी वाला जो बच्चा है किसी पेरेंट का, तो उसको अगर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में जो एडमिशन चाहिए, सच एज कि एम्स की बात करें या आई आई एम्स की बात करें, तो उसमें प्रेफरेंस दिया जाएगा। यदि किसी के सिर्फ एक संतान है तो बच्चे हैं तो, तो उस बच्चे को ये प्रेफरेंस दिया जाएगा कि उसको कुछ टाइप का रिजर्वेशन सॉर्ट ऑफ चीज़ दिया जाए, वो बाद में गवर्नमेंट क्लियर करेगी कैसा है। और फ्री एजुकेशन दिया जाएगा किसी बच्चे को ग्रेजुएशन लेवल तक। देन उसके बाद जो स्कॉलरशिप है वो उस बच्चे को दी जाएगी हायर स्टडीज़ के लिए, अगर वो गर्ल चाइल्ड है तो, कोई बालिका है तो, लड़की है तो, ठीक है। देन उसको गवर्नमेंट जॉब में प्रेफरेंस दिया जाएगा अगर वो सिंगल चाइल्ड है। तो ये एडिशनल बेनिफिट है यदि किसी जो पब्लिक सर्वेंट्स हैं या जो गवर्नमेंट ऑफिसर्स हैं तो उनके लिए ये एडिशनल बेनिफिट है, बेनिफिट है, ठीक है। तो ये बिल खास तौर पे ये एडिशनल पब्लिक सर्वेंट्स के बारे में बात की गई जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं, ठीक है। अब हम अगर बात करें कि यदि कोई पर्सन इस बिल के प्रोविजंस को वॉलेट करता है, सपोज मान लीजिए कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, उसको ये बेनिफिट्स मिल रहे हैं, वन चाइल्ड पॉलिसी वाले, टू चाइल्ड पॉलिसी वाले बेनिफिट मिल रहे हैं, यदि उसके तीसरी चाइल्ड हो जाती है तो अब उसके लिए कॉन्सिक्वेंसेस क्या है? तो उसके लिए कॉन्सिक्वेंसेस इसमें प्रोवाइड किए गए हैं कि इस बिल में जो सबसे पहले तो उनके जो गवर्नमेंट वेलफेयर स्कीम्स है वो उसके लिए बेनिफिट नहीं पा पाएँगे, उसके लिए पात्र नहीं होंगे। दूसरी बात है कि जो राशन कार्ड में जो एंट्रीज होगी वो चार मेंबर के लिए लिमिटेड होगी, ठीक है, उसके चार मेंबर ज़्यादा आप उसमें एंट्रीज नहीं करवा सकते। तीसरी बात है कि वो पर्सन जो है इनएलिजिबल होगा इलेक्शन कंटेस्ट करने के लिए कोई भी लोकल बॉडी का, सपोज आप ये जो लोकल लेवल पे जो इलेक्शंस होते हैं या लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का जो भी इलेक्शंस होते हैं तो उनके लिए वो एलिजिबल नहीं होगा। Then उसके बाद जो गवर्नमेंट जॉब्स है उन गवर्नमेंट जॉब्स में वो एलिजिबल नहीं होंगे स्टेट गवर्नमेंट के अंडर। Then उसके बाद जो प्रमोशन उनको मिलना है गवर्नमेंट सर्विसेज के अंडर, वो प्रमोशन के लिए वो पात्र नहीं होंगे। और आखिरी है कि गवर्नमेंट सब्सिडी यदि कोई पर्सन पा रहा है तो उसके लिए वो इनएलिजिबल हो जाएँगे, ठीक है। तो ये बात थी कि डिबारिंग रूल क्या है। डिबारिंग रूल का मतलब होता है कि अब उनको अगर मोर देन दो बच्चे होते हैं तो उनको क्या-क्या कॉन्सिक्वेंसेस, क्या-क्या उनके जो बेनिफिट्स है वो छीन लिए जाएँगे, ठीक है। तो अब जाहिर सी बात है कि इसमें कुछ एक्सेप्शंस भी होंगे कि हमेशा तो ऐसा नहीं हो सकता कि जो तीसरे तीसरे बच्चा हो तो वो उसमें कुछ कंडीशंस भी हो सकती है। तो इसमें इस बिल में इस इस चीज़ के बारे में भी बात की गई है कि एक्सेप्शंस क्या है, कब कब बच्चों को ऐसा ट्रीट, तीन चाइल्ड नहीं ट्रीट किया जाएगा। तो सबसे पहली बात तो यदि किसी पेरेंट्स के मल्टीपल बर्थ होते हैं, किसी पेरेंट्स के बच्चे के मल्टीपल बर्थ होते हैं, प्रेगनेंसी होती है, जैसे कि मान लीजिए किसी के ट्विंस होते हैं, किसी के तीन बच्चे होते हैं या एक्सेप्शन केस में चार बच्चे होते हैं, तो उनको तीन, दो, तीन या चार के जैसे नहीं ट्रीट किया जाएगा, बट कि एक बच्चे की तरह से ट्रीट किया जाएगा मल्टीपल प्रेगनेंसी केस में, एंड वो पेरेंट्स जो है अपने दूसरा चाइल्ड कर सकते हैं। Then दूसरा केस है कि यदि कोई पेरेंट्स जो है तीसरे बच्चे को अडॉप्ट करना चाहे, मानो उनके दो पैर बच्चे हैं ऑलरेडी और तीसरे बच्चे को अडॉप्ट करना चाहें जो भी लॉ के अकॉर्डिंग है, तो वहाँ पे वो डिबार नहीं होंगे इस प्रोविज़न के अंडर। तीसरा केस है कि यदि किसी के पहला या दूसरा बच्चा जो है मान लीजिए डिसेबल हो जाता है या पैदा होने पर डिसेबल होता है या बाद में डिसेबल हो जाता है, तो उस केस में वो तीसरा बच्चा कर सकते हैं। Then उसके बाद जो चौथा केस है उसमें या तो मान लीजिए किसी के पेरेंट्स के एक बच्चा है या दूसरा बच्चा है, वो मर जाता है, किसी की डेथ हो जाती है, तो उस केस में they can have their third child, तो उसको ऐसा थर्ड चाइल्ड नहीं ट्रीट किया जाएगा, उसको एज अ सेकेंड चाइल्ड ही ट्रीट किया जाएगा, ठीक है।
अब ये बात थी इनके एक्सेप्शंस के तौर पे कि इस इस केसेस में इनको एक्सेप्शंस दिया जाएगा और इनके जो प्रोविजंस हैं, जो इनके बेनिफिट्स हैं, वो उनसे नहीं लिए जाएँगे। लेकिन अब ज़ाहिर सी बात है कि अब ये बिल आया है तो इसके लिए कुछ क्रिटिसाइज़ भी हुआ होगा। इसके फ़ायदे तो बहुत है। देखिए जो रिसोर्सेज की बात की गई है वो इकोलॉजिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज की बात की गई है, इकोनॉमी में एक जगह की बात की गई है, वो फ़ायदे हैं, ज़ाहिर सी बात है। और इसके साथ साथ एक्सपर्ट ने इसके कुछ जो नुकसान है वो भी गिनवाए। उनके अकॉर्डिंग ये है कि जो यूपी में टोटल फर्टिलिटी रेट है, उनके अकॉर्डिंग जो टोटल फर्टिलिटी रेट मतलब होता है, आप मान लीजिए कि एक रेट जिसके अकॉर्डिंग एक एनालाइज किया जाता है कि एक कपल के एक ऑन एन एवरेज कितने बच्चे होने चाहिए, तो जो पहले जो था वो 2.7 था 2015-2016 के डेटा के अकॉर्डिंग, बट अब ये रिड्यूस हो चुका है। ओके, तो अब ये जो पहले ये 3.8 था 2005 या 2006 में, तो वो घट करके 2.7 पे आ गया 2015-2016 के डेटा के अकॉर्डिंग। तो जब ऑलरेडी इस पर जो टोटल फर्टिलिटी रेट है जो रिड्यूस हो रही है, तो उसके बाद एक्सपर्ट्स ने कहा कि इस बिल की कोई खास ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात, एक्सपर्ट ने यह भी कहा कि सिंस अब हर कोई एजुकेटेड हो रहा है, हर कोई हर तरफ अवेयरनेस बढ़ रही है, लोग एजुकेशन अटेंड कर रहे हैं और कॉन्ट्रासेप्टिव्स के बारे में जान रहे हैं, फैमिली प्लानिंग के बारे में जान रहे हैं, तो उस लिहाज से भी इस बिल लोग जब एजुकेशन होगा तो लोग अपने रिसोर्सेज के बारे में खुद ध्यान देना शुरू करेंगे, खुद समझेंगे कि जितने बच्चे रिसोर्सेज के अकॉर्डिंग होना ज़रूरी है, नहीं होना ज़रूरी है, तो वो खुद डिसाइड कर सकते हैं। तो इसके लिए कोई एक मैंडेटरी लेजिस्लेशन कानून बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये आ, ये चीज़ ये ग्राउंड्स दिए गए थे एक्सपर्ट्स के अकॉर्डिंग कि क्या ज़रूरत है क्या नहीं ज़रूरत है। तो that's all for this particular news and issue. तो इसके अलावा मुझे लगता है कि ये आपके एग्ज़ाम, गवर्नमेंट एग्ज़ाम के लिए, जितने भी एग्ज़ाम के लिए इतनी इन्फॉर्मेशन आपके लिए सफिशिएंट है। So thank you, good bye and please subscribe Target for IQ.